नमस्कार दोस्तों, DSL Web Technology में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आ, दोस्तों आज का वीडियो जो पुराना एक वीडियो हमने बनाया हुआ था विडकॉम सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड के ऊपर, जिसमें कि हमने बताया हुआ था कि सुपर डिस्ट्रीब्यूटर अपने डिस्ट्रीब्यूटर को टॉपअप कैसे देते हैं। इसके बाद उसी सीक्वेंस में, उसी सीरीज़ में ये दूसरा वीडियो हम बनाने जा रहे हैं, जिसमें हम retailer क्रिएट करने की प्रोसेस बताने जा रहे हैं। तो जो लोग भी विडकॉम के डिस्ट्रीब्यूटर्स होंगे वो retailer कैसे बनाएंगे उसकी जानकारी हम यहाँ पर आपको देने जा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने अगर हमारा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया हुआ है तो कृपया सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे कि आपको आने वाली वीडियोज़ के इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए दोस्तों, टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, ये देखिए ये विडकॉम का होम पेज है, that is vidcom dot in. सबसे पहले आपको ये वेबसाइट ओपन कर लेनी है। अगर आपको इसे ओपन करने में कोई दिक्कत आती है तो मैं इसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले आपको ये वेबसाइट ओपन कर लेनी है, that is vidcom dot in. ये ऊपर लिखा हुआ है एड्रेस बार में विडकॉम डॉट इन। इस पर राइट हैंड कॉर्नर पर आपको जाना है। राइट हैंड कॉर्नर पर आपको दिखाई दे रहे होंगे दो ऑप्शन। यहाँ पे लॉगिन का जो बटन दिया हुआ है, प्लस का साइन यहाँ पे दिया हुआ है, इस पर क्लिक करते हैं आप तो retailer और पार्टनर, पार्टनर बटन पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, retailer बटन रिटेलर्स के लिए, पार्टनर बटन डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए। तो आपको पार्टनर पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, पार्टनर पे आप जैसे क्लिक करते हैं तो इस तरीके का यहाँ पर एक लॉगिन पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर या फिर आपकी जो डिस्ट्रीब्यूटर आईडी है उसे आपको एज अ यूज़र नेम यहाँ पर डालना है और इसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है। इसके बाद ये चेक बॉक्स है, चेक बॉक्स पे आपको टिक करना है और लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो डुअल वेरिफिकेशन सिस्टम है, इसमें आपके मोबाइल पे तुरंत OTP आता है। ठीक है दोस्तों, तो जैसे ही आपके मोबाइल पे आपको OTP रिसीव होगा और आप जैसे ही OTP डालने के बाद लॉगिन पे क्लिक करते हैं, सबमिट करने के बाद तुरंत इस तरीके की स्क्रीन यहाँ पर खुली हुई आपको दिखाई देती है। ये इसका डैशबोर्ड का होम पेज है। ठीक है, आपके डिस्ट्रीब्यूटर का ये होम पेज है। ठीक है, अब आपको यहाँ पर retailer क्रिएट कैसे करना है मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। तो retailer बनाने के लिए आपको देखिए यहाँ पर आपको बाएं हाथ में लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे विडकॉम, द टैगलाइन इज़ दुकानदारों का भरोसा। ठीक है, तो आपको ये जो डैशबोर्ड दिखाई दे रहा है इस पर लेफ्ट हैंड साइड पे बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। तो इस पर आपको ऊपर से first, second, third, fourth and fifth, पांचवा ऑप्शन जो है यहाँ पे ऐड retailer का ऑप्शन दिया हुआ है। ठीक है, ऐड retailer के बटन पे आप क्लिक करते हैं और ऐड न्यू retailer. ठीक है, मैं एकदम फ्रेश आईडी पे आपको retailer क्रिएट करके दिखा रहा हूँ क्योंकि इस पर मैंने अभी एक भी retailer क्रिएट किए नहीं हुए हैं। तो आप इसको एकदम पेशेंस के साथ देखिए कि कैसे आपको retailer क्रिएट करने हैं। ठीक है, अब आप यहाँ पे ऐड न्यू retailer पे क्लिक कर देना है आपको, जो पहला ऑप्शन है। जैसे ही आप ऐड न्यू retailer पे क्लिक करते हैं तो इस तरीके का यहाँ पर एक होम पेज खुल जाएगा। अब यहाँ पे आपको retailer का मोबाइल नंबर पुट करना है। ठीक है, आप जो नंबर डालना चाहते हैं यहाँ पे retailer का आप नंबर डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर नंबर डाल देता हूँ और नंबर तो हालांकि मैं हाइड कर दूंगा due to some of security reasons, तो मैं यहाँ पे आपको डाल के बता दे रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पर मैंने नंबर डाल दिया हुआ retailer का और सबमिट करना है। ठीक है, सबमिट आप कर देते हैं retailer का नंबर डालने के बाद। इसके बाद यहाँ पर पैन वेरिफिकेशन का ऑप्शन आ गया, यहाँ पर आपको retailer का पैन नंबर डाल देना है। ठीक है दोस्तों, तो मैं यहाँ पर retailer का पैन नंबर डाल देता हूँ।
ठीक है, पैन नंबर डालने के बाद अब आपको फिर से नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे करते हैं तो यहाँ पर जो कि पैन की डिटेल्स होंगी ये तुरंत यहाँ पर दिखाई देती हैं। सिक्योरिटी रीजंस की वजह से मैं सारा कुछ हाइड कर देने वाला हूँ। यहाँ पे आपको retailer का नाम और उसका फादर नेम तुरंत यहाँ पर दिखाई देगा और अगर वो सही है पैन तो यहाँ पर आपको इसी तरीके से ग्रीन कलर का टिक लगा हुआ दिखाई देगा। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक कर देना है। ठीक है, कंफर्म पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपको आपकी सुपर डिस्ट्रीब्यूटर आईडी यहाँ पर दिखाई दे रही है कि जिसके अंडर पे ये retailer मैप होगा, तो डिस्ट्रीब्यूटर मैपिंग यहाँ पर ये दिखाई दे रही है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या करना है आपको, इसे यहाँ पर आपका ही नाम दिखाई देगा, जो भी आप मतलब ये जो डिस्ट्रीब्यूटर का नाम है वो दिखाई देगा, उसे आपको सेलेक्ट कर देना है एंड then after आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ठीक है, नेक्स्ट पे आप क्लिक कर देते हैं तो डिस्ट्रीब्यूटर मैपिंग यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। और इसके बाद यहाँ पर देखिए दो तरीके की प्रोसेस दी हुई है, तो मैं यहाँ पे aadhar OTP के सिस्टम से आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से aadhar OTP के माध्यम से आपको retailer क्रिएट करना है। तो ये ई के वाई सी टोटली मतलब ऑनलाइन प्रोसेस है। तो दूसरी जो प्रोसेस है, दूसरी प्रोसेस में आपको उसका एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और उस सेपरेट वीडियो में आप देख पाएंगे कि किस तरीके से आप बिना आधार के भी नॉन आधार आप वेरिफिकेशन करके retailer क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर aadhar OTP के माध्यम से हम बनाने वाले हैं, तो aadhar OTP पे अपन क्लिक कर देते हैं और इसके बाद सेव पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, aadhar OTP को यहाँ पे आपको चेक करना है, चेक करने के बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। ठीक है, केवाईसी मोड यहाँ पर प्रोसेस हो जाएगा और इस तरीके से यहाँ पर आगे बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर आ, retailer जो है उसका यहाँ पर डिटेल आप देख लेते हैं कि यहाँ पर मोबाइल वेरिफिकेशन आपको करना है। ठीक है, ओके, तो हमने यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमने retailer क्रिएट कर दिया हुआ है। ठीक है, अब retailer क्रिएट करने के बाद अब क्या करना है, आपने यहाँ पर retailer क्रिएट कर दिया। ये देखिए यहाँ पे व्यू फॉर्म स्टेटस पे जाएंगे और व्यू फॉर्म स्टेटस पे आपको जाने के बाद यहाँ पर क्या करना है, जैसे ही आप व्यू फॉर्म स्टेटस पे क्लिक करते हैं तो इसके बाद यहाँ पर आपको retailer की सारी डिटेल यहाँ पर दिखाई देंगी। ठीक है, तो दोस्तों ये एक्चुअल में जो प्रोसेस था कि हम अपने डिस्ट्रीब्यूटर पैनल से retailer कैसे क्रिएट करेंगे। ठीक है, आ, मतलब this was the simple process that how we can create retailer from our distributor panel. ठीक है, तो ये हमें क्या करना है, सिंपली लॉगिन करना है और ये aadhar OTP के माध्यम से किस तरीके से आपको आपका डिस्ट्रीब्यूटर क्रिएट करना, सॉरी retailer क्रिएट करना है, ये उसकी एक सिंपल सी प्रोसेस थी। तो इस प्रोसेस में हमने मतलब एक बेसिक रजिस्ट्रेशन किया और बेसिक रजिस्ट्रेशन करने के बाद एक्चुअल में होता क्या है कि retailer जो है, जो भी आपने बनाया हुआ है उसके मोबाइल नंबर पे एक मैसेज जाएगा और उसे अपने मोबाइल पे उसी मैसेज के थ्रू या मैसेज अगर नहीं भी उसे रिसीव हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। और आपको सीधा क्या करना है, आपको आपके प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद जो विडकॉम का retailer एप्लीकेशन है आप उसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। और उसको इंस्टॉल करने के बाद उस पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देते हैं। एक फ्रेश रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखाई देगा कि आप एक फ्रेश retailer हैं, आपकी केवाईसी पूरी करनी है, और दूसरा लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देता है। तो आपको आपके फ्रेश रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है और आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा आप उसे डाल देते हैं और उसे डालने के बाद आप अपनी केवाईसी की जो प्रोसेस है उसे कंटिन्यू कर लेते हैं। और आप जैसे ही आपकी केवाईसी की प्रोसेस कंप्लीट करेंगे, ये पूरा काम retailer को करना है, ठीक है। और जैसे ही आपकी केवाईसी कंप्लीट हो जाती है तो आपकी आईडी विद इन आवर्स चालू हो जाती है, ठीक है दोस्तों। केवाईसी कैसे कंप्लीट करना है उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, ये सिर्फ retailer क्रिएट करने का प्रोसेस था, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर पैनल से retailer क्रिएट कर, कर सकते हैं। एंड आई होप कि आपको वीडियो मतलब ईजिली समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको बनाना है, ठीक है दोस्तों। केवाईसी की प्रोसेस का वीडियो नेक्स्ट वीडियो में पूरा पूरा वीडियो बना के अपलोड करूंगा फिर से अपने चैनल पे, तो इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। उम्मीद है कि आपको वीडियो जो है वो पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा, ठीक है दोस्तों।
तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों वीडियो को शेयर करना और लाइक करना मत भूलिए। और साथ ही दोस्तों अगर आप हमारे साथ एज अ बिजनेस पार्टनर बन के काम करना चाहते हैं तो आप हमें स्क्रीन पर दिए हुए नंबर्स पर कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। साथ ही हमारी सर्विसेज जैसे कि आधार कार्ड से पैसा निकालना, आधार AEPS सर्विस की retailer आईडी आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं। और अगर डिजिटल सिग्नेचर का काम आप पूरे भारत के अंदर, पूरे इंडिया के अंदर कहीं पे भी करना चाहते हैं तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट हमसे फ्रेंचाइजीज़ की ले सकते हैं। साथ ही अगर आप फिंगरप्रिंट स्कैनर्स खरीदने में इंटरेस्टेड हैं या आधार कार्ड retailer आईडी के साथ साथ आप आधार कार्ड के साथ ही माइक्रो एटीएम से पैसा निकालने के लिए माइक्रो एटीएम प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर्स पे कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी स्क्रीन पे दी हुई वेबसाइट DSLwebtech.in पे भी लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।